Sri Lanka में जो चिंगारी एक आर्थिक संकट के वजह से लगी थी, वो धीरे धीरे एक राजनीतिक संकट बनी और अब एक विशाल ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस बन चुकी है। देश धू धू कर कर जल रहा है, लोग हिंसा में मर रहे हैं, कारोबार ठप पड़े हुए हैं और इस बार लंका में आग पवन पुत्र हनुमान ने नहीं लगाई, वहीं के राजपक्षे परिवार के वजह से यह आग लगी है, जो नेता कम रावण ज्यादा निकले हैं। एंटी गवर्नमेंट प्रोटेस्ट्स पहले तो पीसफुल चल रहे थे, फिर राजपक्षे सरकार में किसी खास को यह आइडिया आया कि वही पुराना वाला फॉर्मूला लगाया जाए, देश के गद्दारों को गोली मारो सालों को। माने जो सरकार के निकम्मेपन और नाकाबिलियत पर शांतिपूर्वक तरीके से सवाल उठा रहे हैं, उन्हें देश के गद्दार बोल दो, उन पर गोली चला दो। जब सच में एक पीसफुल एंटी गवर्नमेंट प्रोटेस्टर की हत्या हो गई तो एंटी गवर्नमेंट प्रोटेस्टर्स जो हैं उनका सब्र का बांध टूटा। अब अक्सर ऐसा होता है कि लातों के भूत बातों से नहीं मानते हैं, तो फिर ये जो प्रोटेस्टर्स थे कुछ इस कदर वायलेंट हो गए कि प्रो गवर्नमेंट और एंटी गवर्नमेंट प्रोटेस्टर्स के बीच आज सिविल वॉर जैसी हालत हो गई है Sri Lanka में। पूरे देश में कर्फ्यू लगा दिया गया है और आर्मी को फिर एक ही महीने के अंदर दूसरी बार इमरजेंसी पावर्स दे दिए गए हैं, शूट एट साइट। इस सब के बीच प्रधानमंत्री mahinda rajapaksa ने अपना इस्तीफा दे दिया, पर उसके बाद भी हम्बनटोटा में राजपक्षा ब्रदर्स के बाप दादाओं का घर प्रोटेस्टर्स ने आग के हवाले कर दिया। प्रधानमंत्री mahinda rajapaksa और उनके परिवार को उनके कोलंबो आवास से आर्मी को रेस्क्यू करना पड़ा और अब वो Sri Lanka के नेवल बेस में उन्हें सुरक्षा दी जा रही है अपने ही देशवासियों से। प्रधानमंत्री के अलावा रूलिंग पार्टी के कई एमपीज और मिनिस्टर्स भी इस वायलेंस के चपेट में आ चुके हैं। कईयों के घर और गाड़ियां जला दी गई हैं। इनमें से एक एमपी को अपनी जान भी गंवानी पड़ी। बहरहाल कोशिशें जारी हैं, पर प्रोटेस्ट अभी थमने का नाम नहीं ले रही हैं। प्रधानमंत्री राजपक्षा ने भले ही रिजाइन कर दिया हो, पर उनके छोटे भाई gotabaya rajapaksa अभी भी Sri Lanka के प्रेसिडेंट हैं इस एपिसोड को रिकॉर्ड करते समय, और प्रोटेस्टर्स उनके खिलाफ भी प्रोटेस्ट कर रहे हैं, उनका इस्तीफा मांग रहे हैं। Sri Lanka की इतनी दयनीय हालत की किसने? लोगों को यह आने वाला संकट क्यों नहीं दिखा? इसको रोका क्यों नहीं गया? और क्या सीख लेनी चाहिए दूसरे देशों को Sri Lanka से? जानेंगे आज के Deshbhakt के स्पेशल डीप डाइव एपिसोड में।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
शुरुआत करते हैं सबसे बड़े सवाल से। कुछ ही दिन पहले तक जो जनता ये कह रही थी कि चाहे पेट्रोल 500 रुपए का क्यों ना हो जाए, वोट तो राजपक्षा को ही देंगे, अब पेट्रोल केवल 200 रुपए का हो गया, पेट्रोल पंप में एक घंटे का लाइन क्या लग गया, वही जनता सड़कों पर आ गई, खून को प्यासी हो गई। हालत ऐसे कैसे बन गए? जिस प्रधानमंत्री को हीरो वर्शिप किया जाता था, जिसके इतने भक्त थे, वो इस सिचुएशन में कैसे फंस गया? और देश को अच्छे दिनों का सपना दिखाने वाले इतने बुरे दिन में वो कैसे ले आए राजपक्षे बंधु?
Sri Lanka में लगी आग को समझने के लिए दो मिनट का रिवाइंड थोड़ा जरूरी है। यह समझने के लिए कि राजपक्सा ब्रदर्स यानी आज के रावण पावर में आए कैसे और पावर में आने के बाद जनता का अच्छी तरीके से सी कैसे काटा गया। अगर आप Sri Lanka की डेमोग्राफी देखें तो आपको पता चलेगा कि यहां 70 परसेंट, सत्तर परसेंट सिन्हलीज बुद्धिस्ट हैं, करीब 13 परसेंट तमिल हिंदूज, 10 परसेंट मुसलमान और 6 परसेंट क्रिश्चियंस हैं। माने वही 70-30 का खेल, 70-30 का खेल है, अस वर्सेस देम, खतरे में है तमाशा खेलने के लिए आंकड़े बिल्कुल सेट बैठे हुए थे। राजपक्सा फैमिली भी मेजॉरिटी सिन्हलीज बुद्धिस्ट कम्युनिटी से है। 2005 में mahinda rajapaksa पहली बार प्रेसिडेंट बने। उन्होंने अपने छोटे भाई gotabaya rajapaksa को डिफेंस सेक्रेटरी बनाया और दूसरे भाई basil rajapaksa को सीनियर प्रेसिडेंशियल एडवाइजर। वाह, अच्छे दिन फॉर राजपक्सा फैमिली। Sri Lanka में उस वक्त 70% सिन्हलीज बुद्धिस्ट अपने को खुद को खतरे में महसूस करते थे और उनका खतरा आता था 13% तमिल हिंदूज से। क्यों? क्यों लगता था खतरा? क्योंकि तमिल टाइगर्स या LTTE Sinhalese dominated Sri Lankan government से एक खूनी संघर्ष में था 1983 से। ऑन एंड ऑफ ये संघर्ष चलता रहता था, बॉम्बिंग होती रहती थी, मारकाट होता रहता था। इसका कारण था कि तमिल हिंदूज के अगेंस्ट मेजॉरिटी सिन्हलीज बुद्धिस्ट हमेशा डिस्क्रिमिनेट करते आए थे और तमिल हिंदूज को परसिक्यूट करते आए थे। इनफैक्ट 1956, 58, 77, 81, 83 में स्टेट स्पॉन्सर्ड सिन्हलीज ग्रुप्स ने एंटी तमिल प्रोग्राम्स किए थे, उन्हें मार डाला था, जिसके बाद तमिल्स ने कहा बस और नहीं, और उन्होंने भी हथियार उठा लिए थे और Sri Lanka के नॉर्थ ईस्ट में अपने अलग देश की मांग करने लगे। बहरहाल राजपक्सा ब्रदर्स के पावर में आने से पहले 2002 में तमिल्स और सरकार के बीच एक सीज फायर एग्रीमेंट हो गया था, जिससे सिचुएशन नॉर्मलसी की तरफ जा रही थी। लेकिन अगर आपने इंटायर पॉलिटिकल साइंस पढ़ा हो तो आप जानते हैं कि आपदा में अवसर ढूंढना एक पॉलिटिकल मास्टर स्ट्रोक होता है, लेकिन उसके लिए पहले आपदा क्रिएट तो करनी पड़ती है, फॉल्ट लाइंस को कुरेदना पड़ता है। Sri Lanka में सबसे बड़ा फॉल्ट लाइन क्या था? अस वर्सेस देम क्या था? गवर्नमेंट और एलटीटीई के बीच में लड़ाई, गवर्नमेंट वर्सेस तमिल सपोर्टर्स की लड़ाई, एलएम की लड़ाई। और राजपक्सा ब्रदर्स को बुद्धिस्ट मॉन्क का सपोर्ट तो पहले ही था, तो राजपक्सा बंधुओं ने ईस्ट Sri Lanka में तमिल्स के खिलाफ, एलटीटी के खिलाफ उन्हें खदेड़ने के लिए एक फाइनल मिलिट्री ऑफेंसिव लॉन्च कर दिया और 2009 में एलटीटी को पूरी तरीके से क्रश भी कर दिया गया। उसी साल एलटीटीई के सरगना प्रभाकरण को भी मार दिया गया। यूएन की रिपोर्ट के मुताबिक संघर्ष के इस अंतिम चरण में एलटीटी के टेररिस्ट के साथ-साथ चालीस हजार तमिल सिविलियंस भी मारे गए थे। इंटरनेशनल कम्युनिटी ने Sri Lanka आर्मी और गवर्नमेंट द्वारा किए गए इस वॉर क्राइम को इन्वेस्टिगेट करना चाहा, पर mahinda rajapaksa ने ऐसा कभी होने नहीं दिया। कुछ लिबरल टाइप लोगों ने राजपक्सा और उनके तरीकों पर सवाल भी उठाए, लेकिन मेजॉरिटी की नजर में राजपक्सा ब्रदर्स नीरो नहीं, हीरो बन चुके थे।
एलटीटी पे सर्जिकल स्ट्राइक करने के बाद उन्होंने लंकन्स का दिल जीत लिया था। स्ट्रॉन्गमैन इमेज जो उन्होंने अपनी बनाई थी वो लंकन्स को खूब पसंद आई। शायद इसी का नतीजा था कि 2010 में पार्लियामेंट्री इलेक्शंस में जनता ने बढ़ चढ़ के राजपक्षास को दोबारा इलेक्ट किया। चुनाव जीतने के बाद महिंदा फिर से बने प्रेसिडेंट, चमल राजपक्षा को बनाया गया स्पीकर, basil rajapaksa बने मिनिस्टर ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट। कहा जाता है कि तीन भाइयों के बीच पाँच मिनिस्ट्रीज थी और 2010 और 2015 के बीच में Sri Lanka का बजट का लगभग 50% डायरेक्टली कंट्रोल यही भाई करते थे। कभी भी इतना पावर एक इंसान एक फैमिली में अच्छी बात नहीं होती है। यह दुर्घटना की रेसिपी है, लिख लीजिए। अंग्रेजी में कहावत है ना, power corrupts and absolute power corrupts absolutely. लेकिन उस समय जो घर घर राजपक्षा चल रहा था, उनकी जय जयकार चल रही थी, न्यू Sri Lanka का वायदा था, उसमें सब कुछ इरेज हो गया, सब कुछ चंगा था। इस सेकेंड टर्म में सरकार ने बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट शुरू किए। चाइना की मदद से 1150 फीट ऊँचा कोलंबो लोटस टावर बनाया गया, जो उस वक्त का साउथ एशिया में सबसे लंबा सेल्फ सपोर्टेड स्ट्रक्चर भी था। देखिए, सबको ऊँचा लंबा टावर स्टैचू चाहिए और चाइना सबके ईगो को खुश करने के लिए ये बड़ी-बड़ी गगनचुंबी इमारतें बना भी देता है, मोटा पैसा खींच भी लेता है। लोगों ने भी टावर को देखा, बहुत प्राउडी सी फीलिंग आई उनके अंदर। इसके अलावा पोर्ट्स, एयरपोर्ट्स, क्रिकेट स्टेडियम्स भी बनाए गए। जनता को विकास दिख रहा था, यह नहीं दिख रहा था कि पैसे कहाँ से आ रहे हैं और पैसे कहाँ जा रहे हैं। लोग mahinda rajapaksa के झांसे में आ गए थे क्योंकि उनका यह मानना था कि सच में सरकार का क्लेम ट्रू है कि Sri Lanka की जीडीपी 7% से बढ़ रही थी। उस जीडीपी में कर्जा कितना था, ये सब मैथ्स में लोग नहीं गए थे। वैसे राजपक्षा के लिए जीडीपी बढ़ाना कोई बड़ी बात नहीं थी, बस जीडीपी कैलकुलेट करने का तरीका, उसका मेथड चेंज कर दो, जीडीपी अपने आप बढ़ जाएगी। ये वाला कांड कहीं और भी सुना था। एनीवेज, Sri Lanka के ऑपोजिशन पार्टीज ने तब भी इस मूव को क्रिटिसाइज किया था, पर तब जनता को लगा था अरे राजपक्षा जी ने किया होगा, कुछ सोच के ही किया होगा। खैर, जनता के सामने जो भी दिख रहा हो, पर्दे के पीछे करप्शन का नंगा नाच अच्छी तरीके से चल रहा था। हालत इतनी खराब हो चुकी थी कि basil rajapaksa को दबी जुबान में मिस्टर 10% कहा जाता था, क्योंकि वो हर प्रोजेक्ट में 10% कमीशन खा जाते थे। बेसिकली करप्शन टॉप के लेवल पर हो रहा था, नीचे के लोगों को दिख नहीं रहा था, तो लोग सोचे सब चंगा सी है। पर फिर 2015 में आए चुनाव, राजपक्षा के खिलाफ प्रेसिडेंट के दावेदार बने मैत्रीपाला सिरिसेना, एक आम आदमी जो पॉलिटिकल एलिट फैमिली से बिलोंग नहीं करते थे। इनफैक्ट वो एक वॉर वेटरन और एक स्कूल टीचर के बेटे थे। कंबाइंड ऑपोजिशन के इस कैंडिडेट के राजपक्षा के खिलाफ तीन चुनावी मुद्दे थे, नेपोटिज्म, करप्शन और अथॉरिटेरियनिज्म। बेसिकली सिरिसेना ने राजपक्षा पर यही आरोप लगाया कि चौकीदार ही चोर है। किसी को उम्मीद नहीं थी, पर सिरिसेना ने राजपक्षा को चुनाव में एक्चुअली हरा दिया। तो शायद कहीं ना कहीं लोगों को लग रहा था कि भाई अच्छे दिन आ नहीं रहे थे।
नई सरकार ने राजपक्सा बंधुओं के खिलाफ कई करप्शन चार्जेस लगाए। नौबत यहां तक आ गई कि gotabaya और basil rajapaksa समेत कई राजपक्सा भाई देश छोड़कर भाग लिए। 2010 में किसी ने नहीं सोचा होगा कि राजपक्सा ब्रदर्स कभी सत्ता से बाहर ऐसे हो जाएंगे, और अब 2015 में लोग ये नहीं सोच पा रहे थे कि किस सिचुएशन में राजपक्सा वापस इस देश में आ पाएंगे। लेकिन किंतु परंतु never underestimate the power of majoritarian politics. खतरे में है सेंटिमेंट कितना ताकतवर हो सकता था, यह Sri Lanka ने हमें दिखाया। Sri Lanka की राजनीति में एक बार फिर से टर्निंग पॉइंट आया जब अप्रैल 2019 में ईस्टर बॉम्बिंग्स हुए। ए, ये एक कोऑर्डिनेटेड टेरर अटैक था जिसमें करीबन 270 लोगों की जानें गई, लगभग 500 लोग घायल हुए। एक बार फिर Sri Lanka की 70% मेजॉरिटी खतरे में आ गई, पर इस बार उनका खतरा 13% तमिल हिंदू से नहीं था बल्कि 10% मुसलमानों से था, क्योंकि बॉम्बिंग्स की जिम्मेदारी एक इस्लामिक टेरर ग्रुप ने ली थी। अब वो नेपोटिज्म और करप्शन के चार्जेस को दरकिनार करके लोग वापस राजपक्सा परिवार की तरफ देखने लगे। आखिर यही वो परिवार थी जिसने तमिल्स को अपनी जगह दिखाई थी। अब यही वो परिवार है जो लोगों को चुन के देख देख के सबक सिखाएगा। राजपक्सा को एक बार फिर मिला आपदा में अवसर। 2019 के प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस में महिंदा के छोटे भाई gotabaya rajapaksa ने अपनी जीत दर्ज की। याद रहे ये, ये वही gotabaya है जिन्हें 2015 में Sri Lanka से तड़ीपार होना पड़ा था, आई मीन फरार होना पड़ा था। इसके बाद 2020 के पार्लियामेंट्री इलेक्शंस में शानदार जीत के बाद mahinda rajapaksa भी बने Sri Lanka के प्रधानमंत्री। इस चुनाव में राजपक्सा फैमिलीज के 5 और सदस्य भी जीते, यानी अब सरकार में 7 राजपक्सा डायरेक्टली इन्वॉल्व थे। इनके पास कुल 9 मिनिस्ट्रीज तो फैमिली के अंदर ही। एक डेमोक्रेटिक देश में एक सिंगल फैमिली इस तरीके से एक कंप्लीट कंट्रोल करे सरकार पर, शायद ही आपको और कहीं मिले। ये तो अब है कि लोगों को समझ में आ रहा है कि इस कंप्लीट कंट्रोल के वजह से ही Sri Lanka की लंका लग गई। sri lanka crisis के आज कई कारण बताए जाते हैं। एक्सपर्ट्स का यह मानना है कि राजपक्सा के करप्शन और क्रोनी कैपिटलिज्म का इसमें बहुत बड़ा रोल है। माने कुछ खास लोग जिनके अच्छे दिन आए और बाकी सब गए तेल लेने। साथ ही साथ किसी भी क्रिटिसिज्म, किसी भी फीडबैक को दरकिनार करना, मैं सही बाकी सब एंटी नेशनल। यहां तक कि एक पोएट को एक साल तक अरेस्ट रखना विदाउट चार्ज, क्योंकि सरकार का कहना है कि उनके शब्द, शब्द बहुत भड़काऊ थे नेक्स्ट जनरेशन के लिए। ये वाला भी कहीं सुना सुना लग रहा है। एनीवेज, इतना घमंड और इतना अहंकार जब होता है तो गुडलक भी टाटा बाय बाय कर देता है, और वही हुआ लंका में। टूरिज्म Sri Lanka में सबसे इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रीज में गिना जाता है। इनफैक्ट Sri Lanka की जीडीपी में इसका कंट्रीब्यूशन 12% तक है, माने फिफ्थ लार्जेस्ट रेवेन्यू सोर्स था यह Sri Lanka के लिए। अब इसमें 2019 का ईस्टर बॉम्बिंग आ गया और उसके बाद आई पैंडेमिक की मार। उसके ऊपर Sri Lanka के फॉरेक्स क्राइसिस की वजह से बहुत सारे देशों ने अपने सिटीजन्स को एडवाइजरी भी दिया था Sri Lanka के बारे में, तो तीसरी मार इस वजह से पड़ गई, तो हुआ टूरिज्म ठप।
लेकिन ये सिर्फ एक छोटा सा पॉइंट है। Sri Lanka ऐसा एक देश है जिसे ज्यादातर कमोडिटीज इंपोर्ट करनी पड़ती हैं, लेकिन राइस उसमें वो सेल्फ सफिशिएंट है और टी वो दुनिया भर को एक्सपोर्ट करती है, जिससे उसे फॉरेन एक्सचेंज भी मिलता है। gotabaya rajapaksa ने इलेक्शन में प्रॉमिस किया था कि वो Sri Lanka में ऑर्गेनिक फार्मिंग लागू करेंगे over a period of 10 years. Farming में इस्तेमाल होने वाले सिंथेटिक फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड्स को इंपोर्ट करने के लिए पैसे लगते हैं, फॉरेन एक्सचेंज लगता है। तो राजपक्षे ने फिर सोचा कि 10 साल क्यों, ओवरनाइट कर देते हैं, मास्टर स्ट्रोक, सिंथेटिक फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड्स का बैन लगा दिया गया without any warning, without any transition time. ना होगा इंपोर्ट, ना होगा खर्चा, फॉरेन एक्सचेंज। नतीजा 6 महीने में हुआ कि राइस प्रोडक्शन 20% तक गिर गई। फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड्स इंपोर्ट करने से जो फॉरेक्स बचा <laughs> वो नहीं बचा, क्योंकि उल्टा 450 मिलियन डॉलर का राइस इंपोर्ट करना पड़ा। उसके ऊपर जो राइस एक स्टेपल डाइट थी उसका दाम 50% बढ़ गया। टी प्रोडक्शन साथ ही साथ और गिर गया। बैन लगाने के अंदर ही अंदर 6 महीने के बाद इसको फिर से लिफ्ट करना पड़ा। ऑर्गेनिक फार्मिंग के अलावा जो दूसरा बड़ा इलेक्शन प्रॉमिस था वो था टैक्स कट करना। आ, लोगों को खुश रखो, वोट बटोरो। gotabaya सरकार ने सबसे पहले तो टैक्स फ्री थ्रेशोल्ड बढ़ा दिया, जिससे रजिस्टर्ड टैक्स पेयर में बहुत सारे लोग टैक्स नेट से बाहर हो गए। मेरे कुछ एस्टिमेट्स के मुताबिक 2020 के शुरुआत में जहाँ 15 लाख डायरेक्ट टैक्स पेयर्स थे, उनमें से 10 लाख अब कम हो गए। अब सिर्फ करीबन 4 से 5 लाख लोग बचे रहे टैक्स देने के लिए। फ्री बिजली पानी तो बच्चे देते हैं, इन्होंने तो फ्री टैक्स ही कर दिया। अब बताओ, लोगों को इस तुगलकी फरमान से मजा तो बहुत आया, लेकिन देश की आर्थिक रीढ़ टूटेगी या नहीं टूटेगी? मतलब आप सोचो, एक तरीके से कंप्लीट टैक्स स्ट्रक्चर को आपने ओवरनाइट बदल दिया है। बताओ, ऐसा कोई सरकार, ऐसा कोई सरकार करता है क्या? एनीवे, ओवरनाइट टैक्स कट से सरकार को भारी रेवेन्यू लॉस हुआ और अब सरकार का इनकम बढ़ने के जगह कम हो गया। खर्चे तो तब भी थे, अब उसको मीट करने के लिए, एक्सपेंसेस को मीट करने के लिए सरकार ने क्या किया? नोट छापे। अब आप सोचिए, 6 अप्रैल 2022 को सिर्फ एक ही दिन में सीबीएसएल ने 120 बिलियन श्रीलंकन रुपीस छाप दिए और इसको मिला के कुल 2022 में अभी तक Sri Lanka के मार्केट में 432 बिलियन रुपीस ऐड कर दिए गए हैं। अब इसमें इकोनॉमिक्स की डिग्री की जरूरत नहीं है कि इतना पैसा जब मार्केट में अचानक से आएगा तो इन्फ्लेशन बढ़ेगा, इंस्टेबिलिटी बढ़ेगी, पर कुछ सरकारों को सब कुछ एक ही झटके में करना होता है, अचानक से करना होता है, घोषणा करनी होती है, आज से ऐसा होगा, कल रात से ऐसा होगा, फलाना ढिमका। बताया जा रहा है कि Sri Lanka की टोटल फॉरेन करेंसी रिजर्व इस वक्त अराउंड 2 बिलियन डॉलर्स है और उसका 2022 में डेट रीपेमेंट टारगेट है 7 बिलियन डॉलर्स, यानी कि 5 बिलियन की शॉर्टेज है। इसके अलावा ऑब्वियसली एक बहुत बड़ा रीजन यह भी है कि Sri Lanka एक डेट ट्रैप में जा रहा था, बाहर से पैसा ले रहा था लेकिन उसको प्रोडक्टिव तरीके से इस्तेमाल नहीं कर रहा था, तो डेट बढ़ते ही जा रहा था। लेकिन अब सोचने वाली बात यह है कि एक पूरा देश अचानक ऐसे कैसे डूब गया? क्या कोई वार्निंग साइंस नहीं थी? क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज तो Sri Lanka की रेटिंग्स लगातार नीचे कर रही थी, पर सोचिए 2021 तक भी Sri Lanka का कहना था कि ये रेटिंग एजेंसीज जो डाउनग्रेड कर रही हैं वो जल्दबाजी कर रही हैं।
अब हैं ये सारी रेटिंग एजेंसीज, ऐसे में भी टुकड़े टुकड़े इंटरनेशनल एजेंट्स हैं, सब देश के खिलाफ काम करते हैं। आईएमएफ की रिपोर्ट में भी कहा गया था कि Sri Lanka जो मनी प्रिंटिंग कर रही है उससे इकोनॉमिक इंप्लोजन हो सकती है, उसकी संभावना है, लेकिन उसकी भी किसी ने नहीं सुनी। जब gotabaya सरकार ने टैक्स कट किए तब उनके खुद के फाइनेंस मिनिस्टर ने इसे डेंजरस बताया था। उनको भी यह समझ में आ रहा था कि एक तरफ आप सरकार आपकी आईएमएफ से लोन मांग रही है और दूसरी तरफ आप रेवेन्यू अपना ही कम कर रहे हो। और हद तो तब हो गई जब एक एग्रीकल्चरल साइंटिस्ट ने सरकार के ओवरनाइट ऑर्गेनिक फार्मिंग के शिफ्ट के बारे में, डिसीजन के बारे में चिंता व्यक्त की, तो सरकार ने उन्हें सस्पेंड कर दिया। बताइए, आलोचना करने वाले का मुंह कोई सरकार ऐसे बंद कर सकती है? ऐसा कोई सरकार हो सकता है? खैर, warning signs तो बहुत थे। सरकार ने ये सारी बात अगर नकार भी दिया तो समझ में आता है, पर क्या Sri Lanka की जनता कुंभकर्ण की नींद सो रही थी जब यह सब हो रहा था? देश का विनाश हो रहा था और वो देख नहीं पाए कुछ भी, रोक नहीं पाए कुछ भी। यही तो है मेजोरिटेरियन पॉलिटिक्स का मजा। ईस्टर बॉम्बिंग्स के बाद मेजॉरिटी सिंहलीज बुद्धिस्ट हो गए मुसलमानों के खिलाफ, और राजपक्सा बंधुओं को एग्जैक्टली मालूम था कि लोगों को खुश रखने के लिए क्या करना है। राजपक्सास ने पहले काउ स्लॉटर बैन किया। अनुमान लगाया गया कि इस स्टेप से बुद्धिस्ट मुस्लिम डिवाइड और बढ़ेगा। बंटवारे में नेताओं को तो सबसे ज्यादा मुनाफा मिलता है। फिर उन्होंने बुर्का बैन कर दिया, हजार मदरसे बैन कर दिए, मुसलमानों के खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन और हैरेसमेंट खुले तरीके से होने लगा। फोकस यह था कि सरकार माइनॉरिटी को कैसे टाइट रखे, इकोनॉमी को नहीं। ऐसा नहीं है कि संकेत नहीं थे, ऐसा नहीं है कि एनालिस्ट ने दो-दो साल पहले तक चेतावनी नहीं दी, लेकिन उन्हें बोला गया डोंट बी सो नेगेटिव। सवाल करने वाले जर्नलिस्ट और एक्टिविस्ट को टारगेट भी किया गया। मेजॉरिटी जनता सारा तमाशा देखते रही, कभी-कभी उसमें हिस्सा भी लिया और मजे लेती रही। तमाशे में मसरूफ उनको पता ही नहीं चला कि उनकी जेब कब कट गई। सरकार पिछले कुछ सालों में माइनॉरिटीज के पहनावे, उनके दुकानों में ज्यादा दिलचस्पी लेने लगी, ना कि देश की अर्थव्यवस्था। सरकार मेजॉरिटी को खुश रखने के लिए वन लॉ वन नेशन के बारे में बात करने लगी। बुरखा तो बैन हो ही गया और ईस्ट Sri Lanka में खुदाई शुरू हो गई यह पता लगाने के लिए कि वहां हटाओ तमिल्स को, वहां ऐतिहासिक बुद्धिस्ट मॉन्यूमेंट्स हैं कि नहीं है, हिस्ट्री आर्कियोलॉजी है कि नहीं है। इस नफरत, इस बंटवारे की राजनीति में राजपक्षे ब्रदर्स बहुत खूब माहिर थे, खूब पॉइंट्स कमाए और उन्हें लग रहा था कि हमेशा वो लोगों को ऐसे ही बांटते रहेंगे, लोग अपने आप को काटते रहेंगे और उनकी राजनीति चलती रहेगी, उनका गद्दी उनकी सेफ रहेगी। लेकिन वो और Sri Lanka के लोगों ने शायद राहत इंदौरी साहब की मशहूर पंक्तियां नहीं सुनी थी।
लगेगी आग तो आएंगे घर के ही जद में।
यहाँ पे सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है।
आज लंका में सबके घर जद में आ गए। समय पर रहते रहते लोग कुंभकर्ण की नींद सो रहे थे। अब बहुत देर हो चुकी है, लेकिन यह तो है कि आप और हम इससे क्या सीख ले सकते हैं।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।
अगर ये एपिसोड थोड़ा सा लंबा हो गया हो तो माफ करिएगा, लेकिन ये जरूरी है कि हम देखें कि हमारे ही नेबरहुड में क्या हुआ है, क्या-क्या गलती हुई है और उससे क्या सीख ली जा सकती है। अगर ये एपिसोड आपको पसंद आया तो जरूर शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा, कोशिश करता हूं सारे कमेंट्स पढ़ने के लिए। और, अ, अगर हमारा काम पसंद आया तो जरूर हमें सपोर्ट करिए on Patreon dot com slash the Deshbhakt. आप पेट्रियन पे एक एनुअल देशभक्त भी बन सकते हैं और हमारा members only Discord server unlock कर सकते हैं। Thanks for watching, more episodes coming up.